हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में छत्तीस साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो देखिए, मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। तो कटिंग करने के लिए सबसे पहले अस्तर के कपड़े को हम इस तरीके से फोल्ड करके रख लेंगे। कपड़े के बंद भाग को मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है और नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेंगे। इसके बाद देखिए, टोटल लंबाई लेनी है। अगर आप इस डिज़ाइन को अपने ब्लाउज़ में बनाते हैं तो अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डीप नेक का मेज़रमेंट आप लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए, टोटल लंबाई रखी है साढ़े चौदह इंच और डीप नेक के हिसाब से शोल्डर का मेज़रमेंट लिया है साढ़े पाँच इंच पर। आर्म होल लिए हैं मैंने पौना छः इंच। शोल्डर रखे हैं साढ़े पाँच इंच, आर्म होल लिए हैं पौना छः इंच और इस तरीके से शोल्डर इन आर्म होल की लाइन हमने बना लेनी है। अब चेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर लेंगे नौ इंच और डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच का भी ले सकते हैं। चेस्ट की लाइन बनाएंगे और इसके बाद देनी है आर्म होल की गोलाई। तो इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से सवा एक इंच पर आपको आर्म होल की गोलाई करनी है। कमर बत्तीस इंच है, उसका चौथा भाग लिया है मैंने यहाँ पर आठ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और बढ़ाया है कमर की प्लेट्स के लिए। बैक पार्ट को हमने इस तरीके से यहाँ पर कट कर लेना है। कटिंग करने के बाद अब मैं ले रही हूँ मेन फैब्रिक और उसके ऊपर भी हमने इसे रखकर कट कर लेना है। मेन कपड़े पर कटिंग करने के बाद अब ले रही हूँ मैं यहाँ पर गले का मेज़रमेंट। तो गले की जो विड्थ है वो रखी है मैंने ढाई इंच की, टू पॉइंट फाइव इंच और गले की टोटल लंबाई रखी है ग्यारह इंच। इसके ऊपर भी एक डिज़ाइन बनेगा, इसलिए मैंने गले की जो लेंथ है वो थोड़ी बढ़ा कर ली है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं गले की लंबाई और चौड़ाई। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से गले का शेप जो चौकोर गला है वो बना लिया है। इसके बाद हमने ड्रॉ करना है यहाँ पर मटका गला। तो मैंने देखिए यहाँ पर पॉट नेक ड्रॉ कर लिया है और अब हमने करना है इसका कटिंग। ऊपर की तरफ से एक डिज़ाइन यहाँ पर इस तरीके से बना लेंगे। गले की कटिंग मैंने कर ली है और इसके बाद देखिए ऊपर का जो डिज़ाइन है इसे भी कट कर दिया है। इसके बाद देखिए मैंने लिया है पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करते हुए नीचे की तरफ रख लेंगे और एज it is यहाँ पर गले की मार्किंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे मार्क कर लिया है। बाहर की तरफ से एक से सवा एक इंच बढ़ाते हुए अब हमने इसका कटिंग कर लेना है। तो इस तरीके से इसे कट करेंगे।
कटिंग करने के बाद अब देखिए मैंने लिया है यहाँ पर पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को हमने इस तरीके से रख लेना है। तो मैं इसे अटैच कर रही हूँ अस्तर वाले कपड़े पर। आप चाहे तो अलग से एक्स्ट्रा अस्तर का कपड़ा ले सकते हैं इसे अटैच करने के लिए। तो दोनों तरफ से देखिए पिन लगा लेंगे। अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पर सिलाई। तो एक कॉर्नर की सिलाई लगाकर हमने कपड़े और पेपर पेस्टिंग को अटैच कर देना है। आप चाहें तो प्रेस लगाकर इसे चिपका भी सकते हैं कपड़े के ऊपर। एक तरफ से सिलाई लगाने के बाद अब मैं सिलाई लगा रही हूँ दूसरी तरफ से। दोनों तरफ से सिलाई लगाने के बाद बीच में से जो एक्स्ट्रा पेपर पेस्टिंग है इसे हमने कट करके निकाल देना है। अब लिया है मैंने मेन कपड़ा। मेन कपड़े को नीचे की तरफ सीधा करके रखेंगे और अस्तर के कपड़े को इसके ऊपर रखते हुए दोनों तरफ से बराबर से रखेंगे और पिन लगाकर हम इसे अटैच करेंगे। तो देखिए मैंने पिन लगाकर इसे अटैच कर दिया है और अब मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर सिलाई। तो एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमने सिलाई लगा लेनी है यहाँ पर। सिलाई लगाने के बाद जितना भी बीच का एक्स्ट्रा पेपर पेस्टिंग ये जो फैब्रिक है ये हम कट करके निकाल देंगे। तो कपड़े को मैंने कट कर दिया है यहाँ पर। इस तरीके से छोटे छोटे कट लगा लेंगे। पूरे ही नेक के ऊपर मैंने कट लगा दिए हैं और इसके बाद देखिए कपड़े को कर लेंगे अंदर की तरफ फोल्ड। अंदर की तरफ फोल्ड करने के बाद हाथों से अच्छे से इसे फिनिशिंग दे देंगे। कपड़े को फिनिशिंग देने के बाद अब हमने ऊपर से एक सिलाई लगा देनी है यहाँ पर। हाथों से कपड़े को अच्छे से फिनिशिंग देते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे यहाँ पर इस तरीके से। सिलाई लगाने के बाद अब मैं यहाँ पर बाहर की तरफ से भी सिलाई लगा रही हूँ इस पर। ये देखिए बाहर वाली सिलाई लगाते समय आप हाथ से कपड़े को फिनिशिंग करते जाएं ताकि सल ना आए इसके अंदर। और सिलाई लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा इसे कट करके निकाल देना है। इस तरीके से पूरे ही कपड़े को मैंने यहाँ पर कट करके अस्तर के बराबर कर लिया है।
अब इसके ऊपर जो डिज़ाइन बनेगा वो तैयार करना है, तो इसके लिए अलग से एक्स्ट्रा पेपर पेस्टिंग लेना है और जो पैटर्न कट किया था अस्तर का वो पैटर्न इसके ऊपर रखकर एज it is ऊपर से कट करेंगे। बाहर की तरफ से आपको एक इंच इसे बढ़ा लेना है अंदर अटैच करने के लिए। तो मैंने इसे बढ़ाते हुए कटिंग कर लिया है। अब मैंने लिया है अस्तर का एक्स्ट्रा कपड़ा और उसके ऊपर रखकर हमें इसे अटैच कर देना है। तो मैं यहाँ पर एक सिलाई लगा रही हूँ। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है और इसके बाद हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के बाद अब मैंने लिया है यहाँ पर ये वाला कपड़ा और इस कपड़े को हमने इस तरीके से प्लेट्स बनानी है। बड़ा कपड़ा लेंगे लंबाई में और इस तरीके से यहाँ पर प्लेट्स बनाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। कपड़े के बीचों बीच हमें प्लेट्स बनानी है और इसकी जो चौड़ाई है, जो डिज़ाइन का पैटर्न कट हुआ है उसके बराबर से लेना है। अब देखिए मैं यहाँ पर दूसरी तरफ से भी प्लेट्स बनाते हुए सिलाई लगा रही हूँ इस तरीके से। दूसरी तरफ से भी प्लेट्स को जमाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो ये पैटर्न मेरा बन करके तैयार हो गया है। मशीन का एक पैर का मार्जिन लेते हुए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है ऊपर की तरफ और अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट कर देंगे। छोटे छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे और इस कपड़े को पलट के सीधा कर लेंगे। हाथों से कपड़े को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल देना है और ऊपर से एक सिलाई फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। ऊपर की तरफ सिलाई लगाने के बाद अब बाहर की तरफ से भी सिलाई लगाएंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा इसे कट करके निकाल देना है। अब देखिए आप इसे ऊपर से सिंपल रखना चाहें तो सिंपल भी रख सकते हैं या फिर आप पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पिंक कलर का कॉन्ट्रास्ट इसमें दे रही हूँ, तो उसी कलर का मैंने पाइपिंग लगाया है। आप जिस भी कलर का कॉन्ट्रास्ट देते हैं डिज़ाइन के लिए वो कलर का पाइपिंग आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो पाइपिंग अटैच कर, पट्टी अटैच करने के बाद मैं इसका पाइपिंग बना रही हूँ। इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और पाइपिंग बनाते जाएंगे। ये देखिए पाइपिंग लगने से इसका जो लुक है वो और भी अच्छा दिख रहा है। तो ये पैटर्न मेरा रेडी हो गया है। अब इसका जो कटिंग कर किया हुआ पैटर्न है वो हम इसके ऊपर रखेंगे और एज it is marking कर लेंगे। अब हमने लेना है बैक पार्ट, उसका भी सेंटर मार्क कर लेना है और सेंटर मार्क करने के बाद यहाँ पर रखेंगे। सेंटर मार्क से सेंटर मार्क मिलाते हुए दोनों तरफ से बराबर करते हुए हमें इसे ब्लाउज़ के साथ पिन कर देना है और फिर सिलाई लगा देनी है। तो मैं डायरेक्टली यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से।
आप चाहें तो यहाँ पर पिन भी अटैच कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए पिन लगा दी है। पिन लगाने से ये जो पैटर्न है आपका वो सिलाई लगाते समय इधर उधर नहीं होगा, बराबर से ही अटैच रहेगा। बस आपको इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है इस तरीके से। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है। अब कर रही हूँ सेंटर से कपड़े को फोल्ड। कपड़े को फोल्ड करने के बाद चार इंच की लंबाई में मैंने लगाई है प्लेट्स और दूसरी तरफ भी इसी तरीके से प्लेट्स अटैच कर लेंगे। अब लेना है कमर पट्टी। कमर पट्टी को इस तरीके से यहाँ पर हमने अटैच कर देना है। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कमर पट्टी को अटैच करेंगे। फिर एक सिलाई पट्टी को इस तरफ रखते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेंगे और फिर कर लेंगे पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड। तो देखिए इसी के साथ मेरा ये जो बैक पार्ट है वो बन करके तैयार हो गया है। और इसके बाद अब मैं यहाँ पर डिज़ाइन के लिए पट्टी तैयार कर रही हूँ। पौना दो इंच की विड्थ में लेनी है पट्टी और पट्टी को करना है डबल फोल्ड। सेफ्टी पिन की मदद से आप पट्टी को पलट करके सीधा कर रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पर पट्टी को कर रही हूँ सीधा। पट्टी को पलट के हम इस तरीके से यहाँ पर सीधा कर लेंगे और अच्छे से हाथों के साथ इसका फिनिशिंग कर लेंगे। पट्टी को छोटे पीसेस में हमने कट कर लेना है और इसके बाद इसे लगाना है। तो यहाँ पर रखेंगे और इस तरीके से देखिए डबल फोल्ड करते हुए अटैच करते जाएंगे। थोड़ा थोड़ा गैप हमें यहाँ पर आधा इंच का रखना है और पट्टी को इस तरीके से लगा लेना है। देखिए थोड़ा थोड़ा गैप देते हुए मैंने पूरे ही नेक पर यहाँ पर पट्टी को मैं अटैच कर रही हूँ। ऊपर तक मैंने पट्टी को अटैच कर दिया है और अब मैं कर रही हूँ इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग। तो जो गले के बाहर से और सिलाई के पास तक पट्टियाँ आ रही हैं वहाँ तक मैं इसे कट कर रही हूँ।
पट्टी को कट करने के बाद आप अपनी पसंद से यहाँ पर लेस अटैच कर सकते हैं। तो मैं गोल्डन कलर का लेस यहाँ पर लगा रही हूँ। ये देखिए, आप चाहें तो ब्लाउज़ के फैब्रिक वाला जो कलर होता है वो फैब्रिक का भी आप यहाँ पर उस कलर में भी लेस अटैच कर सकते हैं। मैंने गोल्डन कलर का लेस लगाया है। लेस को कट करने के बाद दूसरी तरफ से भी हमने सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर देखिए सिलाई लगाने के बाद मैंने ली है रेडीमेड वाली डोरी। डोरी के आगे लगा दी है सेफ्टी पिन और इस तरीके से हम लूप के अंदर से ये जो पट्टियाँ लगाई हैं इसके अंदर से सेफ्टी पिन को निकालते जाएंगे और डोरी को इसके अंदर डालते जाएंगे। पूरा ऊपर तक देखिए मैंने डोरी को अटैच कर दिया है और इसके बाद अच्छे से आपको इसे सेट कर देना है दोनों तरफ से और एक्स्ट्रा जो डोरी है इसे कट करके निकाल देंगे। बीच में से डोरी को मैंने कट कर दिया है और यहाँ पर मैं लूप अटैच कर रही हूँ। तो इस तरीके से मैंने रेडीमेड वाले लूप लगाए हैं। आप चाहें तो लटकन बनाकर भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से अटैच करने के बाद जो डोरी है नीचे से लेंथ में मुझे थोड़ी ज़्यादा लग रही है, तो आप ऊपर से डोरी को कम करके यहाँ पर इस तरीके से अटैच कर लें ताकि ये निकले ना। और ऊपर की तरफ से शोल्डर पे से सिलाई लगा दीजिएगा। अब देखिए मैंने यहाँ पर ये फ्लावर लिया हुआ है, आप चाहें तो कपड़े का बनाकर भी लगा सकते हैं। फ्लावर को मैं यहाँ पर अटैच कर रही हूँ इस तरीके से सिलाई लगाकर। तो मैंने सिलाई लगा दी है, बीच में एक बटन अटैच कर लेंगे। और इसी के साथ आज का मेरा ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।